नमस्कार दोस्तों, तैयारी जीत के चैनल पर सभी रिस्पेक्टेड सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत स्वागत है। CURRENT AFFAIRS का एक और वीडियो जो अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को अपने अंदर समाहित किया हुआ है, लेकर मैं सोनू यादव आप सभी के सामने उपस्थित हूँ। ये वीडियो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि इसमें से चार से पाँच प्रश्न सीधे सीधे जो है आठ अप्रैल के दिन आप अपने जीके के प्रश्न पत्र में देखेंगे। और ये मेरा दावा है कि चार से पाँच प्रश्न आपको मिलेंगे। वीडियो को पूरा देखने के बाद आप जो है लाइक या डिसलाइक से जो है बताइए कि क्या आपको लगता है कि इस वीडियो से तीन से चार प्रश्न आ सकते हैं। चलिए अधिक समय ना लेते हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सर्वप्रथम आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ आइकन बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की जो अपलोडिंग होती है उसकी सर्वप्रथम सूचना आपको प्राप्त हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस CURRENT AFFAIRS के वीडियो को। ये CURRENT AFFAIRS वीडियो नंबर नाइन है, अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसमें आपको मज़ा आ जाएगा और आपकी एक बेहतरीन तैयारी हो जाएगी। अगर आपने अपने नोट्स तैयार भी किए हुए हैं तो इन क्वेश्चंस को देख करके आपका रिवीजन बहुत अच्छा हो जाएगा। पहला प्रश्न है दोस्तों, ये श्योर श्योर क्वेश्चंस होंगे, इसलिए एक भी क्वेश्चन जो है ऐसा नहीं है कि जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण ना हो। सभी प्रश्न जो है हाई क्वालिटी रेटेड हैं और इनको जो है अच्छे से याद कर लीजिएगा, तभी जो है आप अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे CURRENT AFFAIRS के संदर्भ में। वैश्विक शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार अठारह जो है किसको प्रदान किया गया किया गया है? ब्रिटेन की एंड्रिया जेफिराको को, जो कि यूएई के प्रधानमंत्री द्वारा जो है दिया जाएगा एक समारोह में। ठीक है, फिलहाल ये फिक्स है कि वैश्विक शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार अठारह जो है ब्रिटेन की एंड्रिया जेफिराको को सम्मानित किया जाएगा। इसमें एक मिलियन डॉलर जो है दिया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दूसरा क्वेश्चन जो है दोस्तों, दो व्यक्ति विशेष जिनका हाल ही में निधन हुआ है और दोनों ही बलिया से हैं, उत्तर प्रदेश के बलिया से। और केदारनाथ सिंह जो हैं वो दसवें लेखक या साहित्यकार है जिनको दो हज़ार तेरह का ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मिला था, उससे सम्मानित किया गया था। इसके अलावा दूधनाथ सिंह भी जो है बलिया के हैं और इनको भी जो है प्रदेश का जो है सर्वोच्च सम्मान भारत भारती मैथिली शरण गुप्त जो अवार्ड है मध्य प्रदेश का, वो जो है दिया गया था। तो ये दोनों ही व्यक्ति विशेष आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनका जो है अच्छे से जो है याद कर लीजिए। इसके अलावा जो है तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार भी है, वो अभी आगे बताऊंगा। तो केदारनाथ सिंह दो हज़ार तेरह का ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ था। तो क्वेश्चन सीधा पूछेगा आपसे, दो ही क्वेश्चन पड़ेगा कि किस साहित्यकार का हाल ही में निधन हुआ है जिनको दो हज़ार तेरह का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, या फिर आपसे जो है इनसे संबंधित जिला जो है उत्तर प्रदेश का पूछ लेगा। तो ये दोनों ही बलिया जिला के थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। आगे है, देश के बाईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त हाल ही में कौन बने? ओम प्रकाश रावत। जबकि उत्तर प्रदेश के जो है राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन बने हैं? वो है मनोज कुमार। ठीक है, देश के तेरहवें नियंत्रक महालेखा परीक्षक कौन है? तो वो है राजीव महर्षि। ये क्वेश्चन जो है UPPCS में नहीं पूछा गया, लेकिन पूछ सकता है इस बार। देश के पंद्रहवें महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल जो है वो कौन है? के के वेणुगोपाल राव।
माफ कीजिएगा, के के वेणुगोपाल, ठीक है। इसरो के नए प्रमुख कौन है? डॉक्टर के सिवान। केंद्र सरकार द्वारा गठित, हाल ही में जो है गठित किया गया पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया है? एन के सिंह। एग्जाम को में ध्यान रखिएगा, आपसे जो है ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि अभी हाल ही में कौन से वित्त आयोग का गठन किया गया है। क्रम दे देगा तेरहवें, बारहवें, चौदहवें, पंद्रहवें, तो पता होना चाहिए पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन किया गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अधीन इसका जो है प्रावधान है और इसका जो अध्यक्ष बनाया गया है वो है एन के सिंह, ठीक है, एन के सिंह। इसके अलावा एक प्रश्न और है, मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था, वो मैंने यहाँ समासित नहीं किया है, आपको वो प्रश्न का उत्तर बताना है कि अभी हाल ही में जो भारत सरकार की सबसे बड़ी स्वास्थ्य परियोजना है आयुष्मान, उसके जो है अध्यक्ष यानी कि सीईओ वो किसको बनाया गया है, वो आपको जो है कमेंट करके बताना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा वो भी, लास्ट वीडियो में मैंने उसका उत्तर बताया था। नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष किसको बनाया गया है? डॉक्टर राजीव कुमार को। रामनाथ कोविंद जो हमारे देश के जो है महामहिम राष्ट्रपति हैं, वो चौदहवें राष्ट्रपति हैं और वो उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात से संबंधित हैं। और ये क्वेश्चन जो है UPPCS में नहीं पूछा गया था, अब आ सकता है, ठीक है। आनंदीबेन पटेल हाल ही में जो है सुर्खियों में रही, ये जो है गुजरात की पूर्व मुख्यमंत्री थी, अब मध्य प्रदेश की राज्यपाल बनाई गई हैं। स्नेहलता श्रीवास्तव फाइव स्टार के साथ है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। हाल ही में लोकसभा की पहली महिला महासचिव बनाई गई हैं Snehlata Srivastava. Sure sure questions में एक और क्वेश्चन जोड़ लीजिए। तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2017 के लिए जो है किसको चुना गया है? हिंदी साहित्यकार कृष्णा सोबती, और ये जो है अवार्ड पाने वाली ग्यारहवीं जो है हिंदी साहित्यकार हैं, ठीक है, कृष्णा सोबती। तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार हिंदी साहित्य के लिए दिया गया है। पहली बार वायुसेना के कमांडो को शांतिकाल का अशोक चक्र जो है प्रदान किया गया है राष्ट्रपति द्वारा गणतंत्र दिवस पर, तो उनका नाम क्या है? जेपी निराला। और ये क्वेश्चन जो है श्योर श्योर क्वेश्चन रहेगा इस बार RO aro में कि पहली बार है कि वायुसेना के किसी कमांडो को जो है, जो, और ये कमांडो किस उसके थे? गरुड़ कमांडो थे, ठीक है। जेपी निराला को अशोक चक्र प्रदान किया गया है। फिर से मैं बता दूं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। 25 जनवरी 2018 को पद्म विभूषण से तीन व्यक्तियों को जो है सम्मानित किया गया है और इसी पर प्रश्न बनेगा क्योंकि जो है बाकी जो AWARDS हैं वो ज़्यादा लोगों को दिए गए हैं, उस पर प्रश्न नहीं बनेगा। आपसे सीधा सीधा प्रश्न पूछेगा पद्म विभूषण के संदर्भ में, और वो मिला है तीन लोगों को। इलैया राजा जो कि तमिलनाडु से संबंधित संगीतकार हैं, इनका क्षेत्र विशेष। गुलाम मुस्तफ़ा खान शास्त्रीय गायक हैं महाराष्ट्र के। पी परमेश्वरन साहित्यकार हैं केरल की। ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। पदम पद विभूषण दिया गया है तीन लोगों को पद विभूषण, ठीक है। प्रथम भारतीय जिन्हें वर्ष 2018 का प्रतिष्ठित प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार प्रदान किया गया है। इसको एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, जिसको आर्किटेक्चर में जो है प्रदान किया जाता है प्रित्जकर पुरस्कार। सात मार्च 2018 का करंट है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फोर स्टार है इसको, और ये क्वेश्चन जो है आ सकता है। बालकृष्ण दोषी, बालकृष्ण दोषी को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहे जाने वाले प्रतिष्ठित प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार प्रदान किया गया है। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये है, टाइम्स पत्रिका पे हर बार जो है UPPSC में क्वेश्चंस बन जाते हैं अक्सर, इसको भी ध्यान रखिएगा। वर्ष दो हज़ार अठ, माफ़ कीजिएगा, वर्ष 2017 के लिए टाइम्स पत्रिका ने द साइलेंट ब्रेकर्स को जो है नामित किया है। ठीक है, पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है किसको दिया है? द साइलेंट ब्रेकर्स. और इससे संबंधित जो अभियान है वो है हैशटैग मी टू अभियान। ठीक है, हैशटैग मी टू अभियान जो है संबंधित है द साइलेंट ब्रेकर्स को, जिसको कि टाइम्स पत्रिका द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड प्रदान किया गया इसकी प्रतिभागी महिलाओं को। ठीक है, इसी से संबंधित एक अभियान हाल ही में चलाया गया जो कि अमेरिका में कामकाजी महिलाओं के संदर्भ में यौन उत्पीड़न के विरुद्ध एक अभियान है जिसका नाम है टाइम्स अप। ये क्वेश्चन भी सीधा सीधा बन सकता है कि टाइम्स अप अभियान की शुरुआत कहाँ की गई और ये क्या है। तो टाइम्स अप अभियान जो है महिला यौन उत्पीड़न के विरुद्ध जो है महिलाओं द्वारा जो है शुरू किया गया एक जो है अभियान है। ठीक है, और मी टू अभियान जो है वो किससे संबंधित है? द साइलेंट ब्रेकर्स को, जिसको Times person of the year award 2017 प्रदान किया गया। अगला प्रश्न, global peace award, global peace award जो है किसको मिला है? परमार्थ निकेतन के परमाध्यक्ष स्वामी चिदानंद सरस्वती को। सत्ताईसवां व्यास सम्मान 2017, पूर्व में भी व्यास सम्मान पर प्रश्न बन चुके हैं UPPCS के परीक्षाओं में, ध्यान दीजिएगा। सत्ताईसवां व्यास सम्मान 2017 मिला है ममता कालिया को, और किसके लिए मिला है? दुखम सुखम के लिए। वर्ष 2017 का नौशाद सम्मान मिला है हेमा मालिनी को। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण विकास पुरस्कार जो कि तीन वर्ष बाद मिला है डॉक्टर मनमोहन सिंह को, पूर्व प्रधानमंत्री थे हमारे देश के। इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण विकास पुरस्कार तीन वर्ष बाद डॉक्टर मनमोहन सिंह को मिला है। ठीक है, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा इस बार। सर्वश्रेष्ठ विरासत शहर वारंगल तेलंगाना और चंदेरी मध्य प्रदेश को। आगे बढ़ते हैं, पांचवी बार रिकॉर्ड बैलन डी और पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी जो है कौन है? वो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। इसके अलावा वर्ष 2017 के लिए फीफा जो है football player of the year का अवार्ड भी जो है इन्हीं को मिला है, पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। वर्ष 2017 हेतु सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का खिताब किसे मिला है? एलिस पेरी को, जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं। पुरुष test of the player of the जो है पूरे साल का जो है टेस्ट खिलाड़ी, सर्वश्रेष्ठ टेस्ट खिलाड़ी वो हैं स्टीव स्मिथ, और ओडीआई खिलाड़ी हैं कोहली।
आगे बढ़ते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2017 24 भाषाओं में दिया जाता है। हिंदी भाषा के संदर्भ में प्रश्न बन चुका है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। हिंदी भाषा के लिए मिला है रमेश कुंतल मेघ को। मिस्टर इंडिया 2017 जो है लखनऊ के जितेश सिंह को जो है मिला है। उत्तर प्रदेश सरकार का सर्वोच्च अवार्ड भारत भारती सम्मान से सम्मानित किया गया है डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित को, और हिंदी गौरव सम्मान दिया गया है विद्या बिंदु सिंह को। मिस अर्थ 2017 से जो है सम्मानित किया गया है कारेन इवास्को को, जो कि है फिलीपींस के, और फिलीपींस की राजधानी है Manila. Man Booker International Prize जो है वो मिला है डेविड ग्रासमैन को, जो कि है इसराइल के, और ये क्वेश्चन बन सकता है। पुलित्जर पुरस्कार 2017 जो कि पत्रकारिता के संबंधित है, और ये मिला है लोक सेवा के लिए कार्य करने हेतु न्यूयॉर्क डेली न्यूज़ को, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व खाद्य पुरस्कार 2017 मिला है नागरिक डेवलपमेंट बैंक के नाइजीरिया के अध्यक्ष अयोनदेवी अंदेशीना को, ठीक है, अयोनदेजी अंदेशीना, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2018 का एबेल पुरस्कार किसको प्रदान किया गया है? मार्च का करंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गणित के लिए कनाडा के रॉबर्ट पी लॉन्गलैंड्स को, ठीक है, रॉबर्ट पी लॉन्गलैंड्स को। स्वच्छता पुरस्कार तेलंगाना सरकार को दिया गया है। एक और फाइव स्टार के साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2016 का जो अवार्ड है वो 2017 में दिया गया है के विश्वनाथ को, और ये पूछ सकता है। छब्बीसवां सरस्वती सम्मान दिया गया है महाबलेश्वर सेल को कोंकणी भाषा के लिए। मैन बुकर पुरस्कार 2017 मिला है जॉर्ज सॉन्डर को लिंकन इन the Bardo उपन्यास के लिए। मिस यूनिवर्स 2017 का जो खिताब है वो मिला है डेमी ले नेल पीटर्स, दक्षिण अफ्रीका की हैं, और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा। सीधा सीधा नागरिकता पूछता है प्रश्नों में ये किस देश की जो है नागरिक हैं, तो दक्षिण अफ्रीका। मिस वर्ल्ड 2017 मिला है मानुषी छिल्लर को, जो कि हरियाणा की है। तो हमने इस वीडियो में अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, और अगर आपके कोई डाउट्स हो तो कमेंट्स कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए जो है बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।